नमस्कार दोस्तों, मैं पूजा राय आपका अपने YouTube चैनल उत्कृष्ट एकेडमी अयोध्या में आपका स्वागत करती हूँ। Current affair section on Utkrisht academy Ayodhya में आज हम डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट Current पॉइंट्स और उनसे रिलेटेड फैक्ट्स को। चलते हैं हम अपनी पहली खबर पे। मध्य प्रदेश पुलिस ने घर बैठे प्राथमिकी दर्ज करवाने के लिए एफआईआर आपके द्वार योजना की शुरुआत की है। इसके तहत शिकायत प्राप्त होते ही पुलिस की डायल 100 टीम शिकायतकर्ता के घर जाकर प्राथमिकी दर्ज करेगी। इसे पायलट प्रोजेक्ट के रूप में प्रदेश के 23 थानों से शुरू किया जाएगा। राज्य सरकार का दावा है कि मध्य प्रदेश इस प्रकार की योजना लागू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। कोरोना वायरस महामारी के दौरान इस योजना से समस्याओं का निवारण आसानी से हो सकेगा। ये योजना 31 अगस्त तक पायलट प्रोजेक्ट के रूप में चलेगी। इसके बाद इसका आकलन किया जाएगा और व्यवस्था को पुख्ता बनाकर आवश्यक सुधार व परीक्षण के बाद पूरे प्रदेश में लागू किया जाएगा। बात करें मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल। मध्य प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी हैं व मध्य प्रदेश के राज्यपाल लालजी टंडन हैं। चलते हैं हम अपनी अगली खबर पे। एमएचआरडी मिनिस्टर, केंद्रीय मानव संसाधन मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने ओडिशा केंद्रीय विश्वविद्यालय के लिए एक हेल्पलाइन का शुभारंभ किया है, जिसे नाम दिया है भरोसा। तो केंद्रीय मानव संसाधन मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने ओडिशा केंद्रीय विश्वविद्यालय के लिए हेल्पलाइन भरोसा का शुभारंभ किया है। यह हेल्पलाइन सेवा कोविड 19 महामारी संकट के दौरान छात्र समुदाय को होने वाली परेशानियों को दूर करने के उद्देश्य से शुरू किया गया है। इस हेल्पलाइन के माध्यम से उड़ीसा के सभी विश्वविद्यालय के छात्रों को संज्ञानात्मक, भावात्मक पुनर्वास सेवाएं प्रदान की जाएंगी। कोविड 19 संकट के दौर में जरूरतमंदों के लिए केंद्र सरकार सहित राज्य सरकारें व अन्य संस्थाएं अपने अपने स्तर पर कुछ न कुछ पहल कर रही हैं। इसी क्रम में ओडिशा केंद्रीय विश्वविद्यालय ने भी हेल्पलाइन भरोसा का शुभारंभ किया है। बात करें उड़ीसा की, तो उड़ीसा की राजधानी है भुवनेश्वर। उड़ीसा के वर्तमान मुख्यमंत्री नवीन पटनायक जी हैं व उड़ीसा के जो गवर्नर हैं वो गणेशी लाल जी हैं। चलते हैं हम अपनी अगली खबर पे।
हाल ही में एपीवाई अटल पेंशन योजना ने अपने कार्यान्वयन के पाँच साल पूरे कर लिए हैं। ये योजना 9 मई 2015 को लॉन्च की गई थी और 9 मई 2020 को इसने अपने कार्यकाल के पाँच वर्ष पूरे कर लिए हैं। 9 मई 2020 तक इस योजना के तहत कुल नामांकन दो दो करोड़ तेईस लाख चौवन हजार अट्ठाईस था। ये आंकड़े 9 मई 2020 तक के हैं। पहल शुरू होने के पहले दो वर्षों के दौरान 50 लाख ग्राहक थे। तीसरे वर्ष में एक करोड़ ग्राहकों के साथ संख्या दोगुनी हो गई। चौथे वर्ष में डेढ़ करोड़ नामांकन की उपलब्धि हासिल हो गई। इस योजना की अगर बात करें तो 18 से 40 वर्ष की आयु के किसी भी भारतीय नागरिक द्वारा इस योजना की सदस्यता ली जा सकती है। नामांकन होने पे ये योजना 60 वर्ष की आयु प्राप्त करने पर व्यक्ति को एक हज़ार रुपये से पाँच हज़ार रुपये तक की न्यूनतम गारंटीड पेंशन प्रदान करती है। इस योजना को 2015 में हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा कलकत्ता में शुरू किया गया था। यह योजना वित्त मंत्रालय के तहत संचालित PERDA PERDA pension fund नियामक व विकास प्राधिकरण द्वारा कार्यान्वित की जा रही है। तो ये अटल पेंशन योजना ने हाल ही में अपने पाँच साल पूरे कर लिए हैं। चलते हैं हम अपनी अगली खबर पे। केंद्रीय सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग, उद्यम MSME micro small and medium enterprises मंत्रालय द्वारा एक पोर्टल का शुभारंभ किया गया है। इस पोर्टल को नाम दिया गया है चैंपियन। यहाँ पे मैंने चैंपियन का फुल फॉर्म लिखा है, creation and harmonious application of modern process for increasing the output and national strength. इस पोर्टल को लॉन्च करने से आधुनिक तकनीक के सामंजस्यपूर्ण अनुप्रयोगों के साथ छोटे उद्योगों को राष्ट्रीय व वैश्विक स्तर पर सक्षम बनाने के मूल लक्ष्य के अनुरूप इस पोर्टल को चैंपियंस नाम दिया गया है। तो हाल ही में चैंपियंस नामक एक पोर्टल का शुभारंभ किस मंत्रालय द्वारा किया गया है? तो माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेज यानी केंद्रीय सूक्ष्म लघु व मध्यम उद्यम मंत्रालय द्वारा किया गया है। अब यहाँ पे मैं आपसे एक क्वेश्चन करती हूँ कि केंद्रीय सूक्ष्म लघु व मध्यम उद्योग मंत्री कौन है, और इसी के साथ ही साथ आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना होगा कि सूक्ष्म लघु व मध्यम उद्योग के राज्य मंत्री कौन है। तो इस मंत्रालय के केंद्रीय व राज्य दोनों मंत्रियों के नाम आपको कमेंट बॉक्स में बताने हैं। चलते हम अपनी अगली खबर पे। केंद्रीय कृषि व किसान कल्याण मंत्री श्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कृषि विपणन को मजबूत करने के उद्देश्य से व किसानों को ऑनलाइन पोर्टल से जोड़ने के लिए राष्ट्रीय कृषि बाजार ई नैम के साथ 177 नई मंडियों का शुभारंभ किया है। तो केंद्रीय कृषि व किसान कल्याण मंत्री श्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कृषि विपणन को मजबूत करने व किसानों को ऑनलाइन पोर्टल से जोड़ने के लिए राष्ट्रीय कृषि बाजार ई नैम के साथ 177 नई मंडियों को जोड़ा। 177 अतिरिक्त मंडियों के शुभारंभ के साथ देश भर में ई नैम मंडियों की संख्या नौ सौ बासठ हो गई है, बढ़ के नौ सौ बासठ हो गई है। राष्ट्रीय कृषि बाजार भारत सरकार की एक अत्यंत महत्वाकांक्षी व सफल योजना है, जो मौजूदा एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कमेटी मंडियों का समूह बनाती है, ताकि कृषि के लिए एकीकृत राष्ट्रीय स्तर बाजार बनाया जा सके। हमारी अगली खबर पे आते हैं। हाल ही में council of scientific and industrial research की बेंगलुरु स्थित प्रयोगशाला ने एक BiPAP non एक्से नॉन इन्वेंसिव वेंटिलेटर विकसित किया है, जिसे नाम दिया गया है स्वस्थ वायु। तो हाल ही में किसने बाईपैप नॉन इन्वेंसिव वेंटिलेटर स्वस्थ वायु विकसित किया है? तो सीएसआईआर की बेंगलुरु स्थित प्रयोगशाला ने इस वेंटिलेटर के जरिए मात्र 36 दिनों में ही कोविड 19 मरीजों का उपचार हो सकेगा। तो ये थे कुछ आज के।